हेलो फैंड्स वेल्कम तो शेयर मार्केट फेंड आगें यह वाला जो एपिसोड है यह कोई स्पेशल पर्टिक्यूल न्यूस के बारे में नहीं है तो ओवरॉल जो पूरा न्यूस फ्लो है उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स मैंने यहां पे निकाल के रखें ऐसे कुछ चोड़े चोड़े चेंज होते हैं या फिर स्मॉल मोमें में निकाले हुए मेरे उप्से तो यह कुछ पॉइंट्स है उनके बारे में थोड़ा बहुत में मेरा ओपीनियन शेयर करूँगा या फिर में हाईलाइट करना चाहता है इसाब पॉइंट्स या अलग-अलग-अल तो वहां पर आयम से ज़्यादा जो पैकेज होता है सेलरी में कैंपस में होगे रहा तो वह मिला है तो वह एक नोटिसेबल चीज मुझे लगी जो एक चेंज हो रहा है अपने पुरे सिस्टम में या फिर एजुकेशनल पारलाइम में थर्ड पॉइंट जो मैं नोटिस कर रहा किया कि जो आईलेंड एफेस के स्पेशल परपस वहिकल्स है उसको अभी म्यूचल फॉंड्स में मांक डाउन करना शुरू किया है मतलब वह उसको मांक करना शुरू किया है कि यह रिकावर नहीं होगे या फिर उनके लिए एक प्रोविजनिंग ऐसे पर्टी कुछ करना पड़ेगा तो यह आईलेंड एफेस का जो ओवराल इशु है यह धीरे-देरे आप यूचल ने एईलेंड एफेस के एस्पी उसको मांक डाउन किया हुआ है उसके बाद फॉर्थ पॉइंट है स्विगी और जो जो मैट है जो फूद डिलिवरी स्टार्ट अप से कंपनी है उनका टसल अभी बहुत बढ़ गया है आंदाबाद में जो उनके ओपर बॉइकॉट चला ह है वो है कि जो अभी लेटेस इलेक्शन आ रहे है उसमें एक्सपेक्टेड है कि लगबग अराउंड बारा हजार करोड तक का पैसा जो है करोड रुपे तक का पैसा मार्केट में आने वाला है या फिर जो सोशल मेडिया एलेक्ट अडवर्टीजमेंट वगेरा वो सब है उसके अंदर आने के एक्सपेक्टेशन है और सेम उन सेम लाइन पे जो पॉलिटिकल एड की वाज़े से इस्जू के बारे में तो फेजबूक ने उसमें ट्रांसफेरंस सी बहुत बढ़ा दी तो सेम काइंड ऑफ प्लैटफॉर्म अभी गूगल भी डॉंच करने जा रहा है कितने अमॉंठ कर रहा है कैसे प्लैटब तो वह विवर्स जो लोग है उनको इसका हेल्प हो सकता पता चल सकता है ऊगे और नेक्स्ट पॉइंट है निफ्टी का निफ्टी के बारे में बहुत सारे यूटि बहुत से पर्समें और यूस व्रोग में यह आ रहा है कि थोड़ा सा कॉसली है compare to other countries के जो इंडेक्स है उनके इसाब से और प्लस रिसेंटली चौदा जनवरी से लेकर आभी तक मतलब एक से देड़ हपते के बीच में अकेले रिलाइंस इंडेस्ट्री में जिसमें जिसका सबसे ज्यादा वेटेज है तो उसने अकेले ने तेरा परसेंट को ऊपर लाया तो बाकी तो कोई स्टॉक इसमें ज्यादा परफॉर्म नहीं कर रहा है और आज का भी अगर अपडेट देंगे जब मैं यह वीडियो बना किया रूपी अभी भी हाईयर लेवल येर के जो हाईयर लेवल से 71.5 अगेरा उसके आसपास ही घूम रहा है और इंपोर्टन चीज जो नोटीस में आई है वो कि यह ऐसे पॉइंट है कि युनाइटेड किंग्डम से रिलेटेड है मगर यह ओवराल जो सिस्टम है उसकी व लोवेस्ट रेकॉर्ड हुआ है मतलब भले यह जोबलेस का रेट कम होना अच्छा है मगर जब स्लोडाउन आने वाला रहता है तो ऐसे जो रेट्स होते हैं इनके पीक रीच करते है तो 44 यह में युके का जो जो जोबलेस का डेटा है वह आप तक का लोवेस्ट मतलब 4 स्पेशली वहां पर ब्रेक्जिट की इशू चले तो वह भी एक कॉज ऑफ कंसरन है उसके बाद चाइना में भी सेम एक अलग पैटर्न डिवेलप हो रहा है वहां पर अब तक का एक दो डिकेड का जो लोवेस्ट फोरकास्ट वगरा किया है वह अब तक का लोवेस्ट 6.5 पर 7 कुछ किया वाद तो वह भी एक नोटिसेबल चीज़ है उसके बाद RBI का जो शेर मार्केट में फॉल होने का या फिर और डेट मार्केट में बहुत सरी इन्वेस्ट में होने का बड़ा रिजने का जो बड़े बड़ेएं़ फॉररी इन्वेस्ट्न पर होते हैं उसके बाद आज की जो तो फॉलस थे उनके list में ICS Approve, Reliance Communication, Aditya Billa Capital, India Bulls Housing, उसके बाद प्रभार dairy का तो सबको पता है कि उनका जो main core business है वो sale कर रहे है तो उसके वज़े से उसके earning का क्या करने वाले वो पता है यह इनके वज़े से वो गिर रहा है उसके वाद स्री इंफ्रा जो de-merger और merger के activities कर रहा है तो यह जो list थी है high volume से fall on stocks की थी और जो high volume से gain हुए है उसमें bank of maharashtra इक था जिसने भले provisioning बड़ा जिया है मगर उनका NPA बहुत अच्छा घासा रेडियूस हुआ है उसके बाद PC जो हमेशा न्यूस में होता है यस bank का head CEO election की तरफ moment positive दिखाई दे रहा है market को उसके बाद TV18 broadcast sun pharma थोड़ा सा जो न्यूस फ्ले उसको सुदारने के लिए वो अच्छे घास से कोशिश कर रहे है और उन entertainment उनके Z5 जो platform है उसमें improvement कर रहा है और उसका market बढ़ा रहा है और जिंदाल steel यह सब high volume के साथ rise कर रहे थे हैं आज के दिन और उसके बाद एक CNV से आवाज का भी update बताना चाहूंगा उस पर traders lives ऐसे कुछ एक program शुरुआ है जो कि मुझे अच्छा लगा तो I thought कि I should share with you also जि जैसे की brokerage firm है तो वहां फिरेक्ली विजिट करके उनके opinion और discussion कर दे और VC funding जो venture capitalist है उसका data कुछ आया है तो 2018 में highest मतलब 8 billion का जो number है वो reach के VC funding में जो की बहुत अच्छी बात है और international India से related moment वह था कि यह की Shanghai का जो gold exchange है वो इंडिया की gift city में trading या फिर जो उनका operation है वो start करने की pushish कर रहें तो that is really a expansion move by China उसके बाद एक gold ornaments या फिर gold selling से related news है जो की थोड़ी negative है overall जो gold का sale है वो इस बार बहुत ही lowest मतलब बहुत सालों का अब तक का low record हुआ है जो की indicate करता है कि rural area में खास करके जहां पर सोने का consumption सबसे जादा होता है तो वहाँ पर fall record हुआ है तो obviously यह reflect करता है कि rural areas में distress थोड़ा सा बढ़ रहा है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा या फिर आप कुछ correction चाहते है यह यह मेरा first वीडियो है related to news यह फिर जो के observation में फील करता हूं overall market में जो moment noticeable दीख रहे तो I hope I will improve on it और आपको पसंद आया होगा तो please like पे click कीजिए and share पे click करके आप इसको share भी कर सकते है share market friend को सुनने के लिए बहुत बहुत thank you